बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गाइस आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपने 70-412 का लेक्चर नंबर 5 और इस लेक्चर में अब हम Active Directory की तरफ आते हैं और Active Directory में आज हम जो पहली चीज़ पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे Rights Management Servers AD RMS। ठीक है, तो बढ़ते हैं आज के लेक्चर की तरफ कि आज के लेक्चर में हम इसमें AD RMS का क्या पढ़ेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि AD RMS actually होता क्या है। ठीक है, AD RMS की डेफिनेशन क्या है और इसको कहाँ यूज़ किया जाता है, मतलब किन हालात में या किन सिनेरियोज में इसको यूज़ कर सकते हैं हम। फिर हम AD RMS को डिप्लॉय करेंगे और इसके ज़रिए हम अपने डिफरेंट जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि AD RMS होता क्या है। ठीक है, Active Directory Rights Management Service is a Microsoft Windows security tool. ये एक सिक्योरिटी टूल है, जिस तरह हमने आ, आपको याद होगा आपने पिछले लेक्चर जो दो पढ़े हैं आपकी इंक्रिप्शन के बारे में था और एक लेक्चर और था जिसमें हम किसी डॉक्यूमेंट को इनक्रिप्ट करते हैं किसी स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट को सर्टिफिकेट के जरिए, और दूसरा हमने जो पढ़ा था वो था वो था आपका विंडो इंक्रिप्शन। ठीक है, विंडो इंक्रिप्शन और दो चीज़ों को बाद ये एक तीसरा टूल है माइक्रोसॉफ्ट का AD RMS जो भी जो सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। ठीक है, लेकिन ये सिक्योरिटी थोड़े से अलग लेवल की है। ठीक है, इसके बारे में हम पढ़ते हैं बाद में, इसका मैं कंपैरिजन भी करूंगा उन दो दो चीज़ों के साथ जो हमने पढ़ी हैं। ठीक है, security tool that provides persistent data protection. ठीक है, जो डाटा प्रोटेक्शन देता है, enforce data access policy, data की पॉलिसी डिफाइन करता है और उसको एक्सेस, कौन सा बंदा उस डाटा को एक्सेस कर सकता है, कौन सा बंदा उस उस फाइल को, उस डॉक्यूमेंट को ओपन कर सकता है, ओपन करने के बाद कौन सा बंदा उसको फाइल को व्यू कर सकता है, डिलीट कर सकता है, या उस फाइल को कॉपी या जो प्रिंट कमांड है उसको देख सकता है। ठीक है, एक होते हैं आपकी सिक्योरिटी, क्या कहते हैं उसे, शेयरिंग एंड सिक्योरिटी परमिशन, वो अलग है कि आप किसी फोल्डर पे परमिशन देते हैं या स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट पे परमिशन देते हैं कि कोई भी बंदा इस डॉक्यूमेंट को रीड कर सके। ठीक है, अब रीड की आपने परमिशन दे दी, ठीक है, अब उसके बाद आगे होता क्या है, रीड की आपने परमिशन दे तो दी, लेकिन एक अनऑथराइज्ड यूजर, ठीक है, आपकी कंपनी में बैठा हुआ यूजर एक ऑथराइज्ड है इस डाटा को रीड करने के लिए, ये आपका जो डाटा है यहाँ पड़ा हुआ रीड करने के लिए उसको ऑथराइज्ड है, ठीक है, लेकिन वो इस डाटा को कॉपी करके किसी ना किसी तरह आपकी कंपनी से बाहर ले जाता है, कंपनी से बाहर ले जाता है, किसी और सिस्टम पे ले जाता है, कॉपी कर लेता है लोकल ड्राइव पर, उसके बाद उसको ईमेल में अटैच करके किसी को भेज देता है। ठीक है, तो उसके लिए तो ये डॉक्यूमेंट रीड ओनली नहीं होगा, वो उसको पढ़ भी सकता है, डिलीट भी कर सकता है, एडिट भी कर सकता है और आपकी कंपनी की बहुत सी इंफॉर्मेशन वो लीक भी कर सकता है। ठीक है, तो ये इस केस में काम आता है कि जो अनऑथराइज्ड यूजर होते हैं, जिन जो आपके Active Directory के नहीं होते यूजर, आपके डोमेन यूजर नहीं होते, लेकिन अनऑथराइज्ड होते हैं, बाहर के यूजर होते हैं, आपकी कंपनी से बाहर के यूजर, अगर डाटा आपका, आपकी फाइल कहीं मिसप्लेस हो जाती है, लीक हो जाती है, ईमेल से आपको फाइल किसी को भेजते हैं, सेंड कर देते हैं और वो अनऑथराइज्ड किसी यूजर के पास, किसी हैकर के पास पहुंच जाती है और वो फिर उन डॉक्यूमेंट से आपके एक्सेल, वर्ड और डिफरेंट तरह के डॉक्यूमेंट से वो आपकी कंपनी का बायोडाटा वगैरह चीज़ों को रीड कर लेता है और उसके साथ एक्सेस हासिल कर लेता है। ठीक है, इस डायग्राम में हम पढ़ते हैं, मैं आपको बताता हूं कि AD RMS होता क्या है, काम किस तरह करता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि आपके पास एक Active Directory का एनवायरनमेंट होना जरूरी है, ठीक है। AD RMS जो आपकी इंस्टॉल होगी, और आप एक सेपरेट SQL server database के लिए भी इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन अगर हम एम्बेडेड करेंगे तो हम RMS अपने AD के ऊपर ही इंस्टॉल कर रहे होंगे, ठीक है। अब इंफॉर्मेशन ऑथर ये बंदा है, इसका नाम जॉन है। जॉन ने क्या किया है कि यहाँ शेयरिंग पे एक फाइल पड़ी हुई थी, उस फाइल को इसके ऊपर व्यू भी था, एडिट भी था और प्रिंट की इसने परमिशन लगाई, और वो फाइल वाया ईमेल ईमेल कर दी इस बंदे को जो आपकी कंपनी को आ, आ, का बंदा नहीं है, एक बाहर का यूजर है, कोई भी एबीसी यूजर है, पूरी दुनिया में कोई भी हो सकता है। उस बंदे को इसने ये वर्ड की और एक्सेल की फाइल अटैच कर दी, लेकिन जब इसने अटैच की तो इसने कहा कि इस फाइल को सिर्फ रीड ओनली परमिशन है व्यू की, वो भी एक खास बंदे को। जब ये इसको रिसीव होगी मेल और ये इसको डाउनलोड करेगा तो ये अपने सिस्टम में भी इसको सिर्फ व्यू कर सकता है, अपने सिस्टम में भी इसको एडिट नहीं कर सकता, वो अपने लैपटॉप से भी इसको प्रिंट नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि उसके साथ जो इन्फॉर्मेशन जुड़ी है वो आपके AD RMS server से ऑथेंटिकेट होगा, ठीक है। इस केस में जब आप इंटरनेट के केस में जाते हैं तो आपको AD RMS की जो पोर्ट्स हैं वो ओपन करनी पड़ती हैं और इसको डीमिलिटराइज जोन में रखना पड़ता है, पोर्ट फॉरवर्डिंग करवानी पड़ती है ताकि ऑल ओवर द वर्ल्ड ये रिकॉग्नाइज हो सके, इसके ऊपर रिक्वेस्ट आ सके और ये रिक्वेस्ट को प्रोसेस कर सके, ठीक है। कॉन्फ़िगरेशन में कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन हम अपने लैब एनवायरनमेंट में अपने एक एनवायरनमेंट के अंदर ही कर रहे होंगे, लेकिन हम देखेंगे कि लैब के अंदर रहते हुए कि एक ही डोमेन पे रहते हुए, एक ही चीज पे रहते हुए ये डिफरेंट परमिशन हम किस तरह सेट करते हैं। मतलब मैं कोशिश करूंगा कि मैं एक इसके अंदर जो डॉक्यूमेंट बनाएंगे हम उसके ऊपर कॉपी की परमिशन ना दें किसी को और प्रिंटिंग की परमिशन ना दें, दो तीन परमिशन हम हटा देंगे, जिसकी वजह से क्या होगा कि ये जो डॉक्यूमेंट है ये कोई भी ना प्रिंट कर सकेगा और ना ही इसको एडिट कर सकेगा और ना ही इसको कॉपी कर सकेगा। ये जो परमिशन हो सॉरी ये जो परमिशन होती है प्रिंटिंग की, कॉपी की, ये आपकी कोई भी सिक्योरिटी या शेयर परमिशन में आपकी ये इंक्लूड नहीं होती और वहां से आप इस चीज को हैंडल नहीं कर सकते, ठीक है। अच्छा, ये थोड़ी सी लीकेज के बारे में आपको बता दूं कि इंफॉर्मेशन ऑथर जैसे था जॉन, जॉन के पास यहाँ एक, एक, एक फाइल पड़ी हुई थी, ठीक है, और जॉन ने कही एक फाइल एक और, और रिसेप्शन पे एक बंदा था या कोई रेसिपिएंट था, उसको उसने ये फाइल एक्सेस दी शेयर पे। उस बंदे ने क्या किया जी, उसने कहा अच्छा ये फाइल मेरे पास आ गई, इसका मतलब इसमें बहुत कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट है। उसने एक यूएसबी अटैच की और यहाँ यूएसबी में ले गया। अगर आपने यूएसबी ब्लॉक की हुई है तो उसने ईमेल में अटैच की और ईमेल में सेंड कर दी, या उसने अपने मोबाइल डिवाइस में किसी तरह व्हाट्सएप या किसी तरह सेव कर ली, और उसके बाद उसने ये अपनी जो फाइल है वो किसी एक्सटर्नल यूजर को दे दी, और ये जो एक्सटर्नल यूजर है अब जिस तरह मर्जी चाहे उसका यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास AD RMS नहीं है, वो इसको व्यू कर सकते हैं, इस फाइल को प्रिंट कर सकते हैं, इस फाइल को कॉपी कर सकते हैं, इसके इसके अंदर जो कंटेंट है, और उसको आपकी कंपनी के खिलाफ या कंपनी के आप कह लें हैकिंग के तौर पे किसी भी तरह वो उसको यूज कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि फाइल कॉन्फिडेंशियल है क्या है, ठीक है।
अच्छा, जब हम प्रोटेक्शन की बात करते हैं AD RMS की, तो AD RMS में जो प्रोटेक्शन होती है और रोबस्ट प्रोटेक्शन होती है A S C one twenty eight bit, जिस तरह हम वहाँ पढ़ चुके हैं अपनी इंक्रिप्शन में कि डिफरेंट मोड होते हैं प्रोटेक्शन के, ये उस तरह की प्रोटेक्शन इसमें लगाता है, ठीक है। और एक्सटेंसिव क्लाइंट साइड इन्फोर्समेंट कर, इन्फोर्समेंट करता है कि जो भी क्लाइंट इस फाइल को ओपन करेगा, जो भी क्लाइंट इस फाइल को ओपन करेगा या रीड करने की कोशिश करेगा, तो उस पर सबसे पहले पॉलिसी इन्फोर्स्ड होगी, जो पॉलिसी आपने बैक एंड से अपने AD RMS के सर्वर से इंप्लीमेंट की हुई है, ठीक है। वेरी इजी टू यूज है, ठीक है। यूआई इंटीग्रेटेड विद ऑफिस जो प्रोडक्ट्स हैं, मतलब ऑफिस, वर्ड, एक्सेल, तो आप कोशिश करें अपनी लैब एनवायरनमेंट में जब आप बनाएं तो एक क्लाइंट मशीन बनाएं, उस पर एक ऑफिस इंस्टॉल कर लें ताकि हम ऑफिस के साथ इसकी परमिशन के साथ खेल सकें, ठीक है। ऑथर जो होगा फाइल का, उसको सिंपल एक सिंपल सा ऑप्शन होता है, अप्रोप्रिएट ऑप्शंस होते हैं, वो सिलेक्ट करने पड़ते हैं, जिसकी वजह से उसकी फाइल लॉक हो जाती है और वो फाइल चाहे वो ईमेल से सेंड हो, जैसे मर्जी हो, बाहर चले जाए, वो फाइल पे लॉक लगा रहता है और वो फाइल को कोई भी ओपन नहीं कर सकता, ठीक है। एक्शन कोई रिक्वायर्ड नहीं होता कस्टमर की साइड से, ना कस्टमर का टेक्निकल ट्रेनिंग कोई ज़रूरत है। मतलब एक जाहिर बात है, आप कंपनी में काम करते हैं तो आपको पता होगा कि कस्टमर जो आपका होता है वो बहुत ही बेवकूफ़ होता है, उसको किसी चीज़ का पता नहीं होता, इवन कि उनको ये भी नहीं पता होता कि माई कंप्यूटर कौन सा है। आप उन्हें कहेंगे माई कंप्यूटर, वो कहेंगे इट्स योर कंप्यूटर, <laughs> तो उनको किसी चीज़ का पता नहीं होता, ठीक है। और उनके लिए ऐसी परमिशन या ऐसी चीज़ आप प्रोवाइड करेंगे तो वो उनके लिए और कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो इसलिए जो AD RMS है, इसने इस चीज़ को मेक श्योर किया है कि जो एंड यूजर है, जिसको आप बताएंगे कि भाई ये तुम्हारी फाइल है, इसको तुम यहां से जाके अपनी मर्जी की परमिशन देके जिसको मर्जी मेल करो, जो मर्जी करो, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। तो बहुत ईजी परमिशन है, वो ईजी से इजीली उसको मैनेज कर सकता है और इजीली उसको असाइन कर सकता है दूसरे यूजर्स को। ऑटोमेटिक सर्टिफिकेट होते हैं, अगर आप एच टी टी पी एस पे इसको कॉन्फ़िगर करते हैं तो सर्टिफिकेट आपको लगाना पड़ेगा, और लाइसेंस मैनेजमेंट, जाहिर बात है लाइसेंस आपको इसके साथ अटैच करने पड़ेंगे। हमारे लैब एनवायरनमेंट में है तो हम इसको जो इसका जो ट्रायल वर्जन है हमारे विंडोज़ का, हम उसी को लेके चलते हुए इस पर चलेंगे। और बहुत स्मॉल ट्रैफिक इसकी होती है, कोई इतना हैवी ट्रैफिक नहीं भेजता ये लैन या वैन के ऊपर, ठीक है। और बिल्कुल लो कॉस्ट है, मतलब इसके लिए कोई आपको ख़ास एक पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्रिप्शन का और ये चीज़ें लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है। ये एक पिक्चर जो मैंने बनाई है, अगर आपने मेरे, मेरे ई एफ एस और सॉरी बिट लॉकर इन दोनों के लेक्चर्स फॉलो किए हैं तो आपको थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग इसकी इजीली हो जाएगी, ठीक है। देखें बिट लॉकर में क्या होता है कि local user file and folder protection, जो आपके लोकल सिस्टम पे जो फाइल्स एंड फोल्डर पड़े हुए हैं आप उनकी प्रोटेक्शन करते हैं, ठीक है। फिजिकली इन जो है आप अपने ब्रांच ऑफिस जो सर्वर है उसको इनसिक्योर करते हैं।
आप उसकी ड्राइव को इनक्रिप्ट करते हैं, आप उसके पूरे डाटा को इनक्रिप्ट करते हैं, पूरी ड्राइव को करते हैं। और लॉस्ट और स्टोलन लैपटॉप जो होते हैं उन केस में आपकी जो जो ये है बिट लॉकर वो काम करता है, क्योंकि वो सिस्टम ऑन नहीं होगा। जो ई एफ एस है, protect information from other user on a shared machine. अगर एक ही कंप्यूटर पे तीन चार लोग बैठते हैं तो वो अपने एक डाटा को इनक्रिप्ट करके ई एफ एस के जरिए रख सकते हैं ताकि कोई और उसको ओपन ना करे, ठीक है। Untrusted admin of a file share, file share है, अनट्रस्टेड एडमिन है, मैं जैसे कंपनी का एडमिन हूँ, एक कंपनी की बहुत कॉम्प्लिकेटेड या आप कह लें कॉन्फिडेंशियल फाइल है एक बहुत ज़्यादा, और फाइनेंस की देख लें या कंपनी के जो बिल्स हैं या कंपनी की जो सैलरीज हैं वो वर्ड एक्सेल में कहीं पड़ी हुई हैं, और मैं एडमिन हूँ तो जाहिर बात है वो शेयर पे पड़ी है तो मुझे तो परमिशन होगी और मैं उसको खोल के देख भी सकता हूँ, उसको ऐड भी कर सकता हूँ, उसको डिलीट भी कर सकता हूँ, और इवन कि मैं सैलरीज या कोई चीज़ें इस तरह की देख सकता हूँ कि किस बंदे की कितनी सैलरी है, या किस बंदे के क्या रैंक है, या कोई डॉक्यूमेंट कॉन्फिडेंशियल कंपनी का मैं रीड कर सकता हूँ। तो उस केस में आप ई एफ एस लगाते हैं कि आप मेक श्योर करते हैं कि इसकी एक्सेस सिर्फ एक स्पेसिफिक जो एच आर का बंदा है उसी के पास रहे और उसके अलावा एडमिन के पास भी उस चीज़ की एक्सेस ना रहे, ठीक है। Protect my information to my smart card, smart card के जरिए जैसे मैं बता चुका हूँ कि E F S smart card के जरिए भी यूज होता है और उसको उसके साथ भी इनक्रिप्ट कर सकते हैं, ठीक है। जब आपकी ये चीजें कवर हो जाती हैं तो रह जाता है पीछे collaboration with other on protection information. जब आप फाइल किसी को भेजते हैं, ईमेल कर दी आपने फाइल, या आपने फाइल किसी को यूएसबी में दे दी, तो भाई ना आपका ई एफ एस काम करेगा ना आपका बिट लॉकर काम करेगा, क्योंकि वो फाइल ही उस शेयर परमिशन से या उस जगह पे मौजूद नहीं है जहां वो एक्चुअल मौजूद थी और जो चीज इनक्रिप्ट थी, तो वहां आपका RMS काम करता है। Set fine grained usage policy on any on my information, अपनी मर्जी की पॉलिसीज और यूजेज पॉलिसी आप RMS पे लगा सकते हैं और इसको भेज सकते हैं। Protect my information outside my direct control, वहां जहां मेरा डायरेक्ट कंट्रोल नहीं है आपके कंप्यूटर पर, जो जो लोग मेरा लेक्चर सुन रहे हैं मुझे आपके कंप्यूटर पे कोई कंट्रोल हासिल नहीं है। अगर मेरे पास यहाँ कोई फाइल है और वो किसी तरह आपके तक पहुंच गई है तो अब उस फाइल के साथ आप जो मर्जी करें, आप उसको एडिट करें, आप उसको डिलीट करें, कॉपी करें, पेस्ट करें, एडिट बना के अपना एक डॉक बना के पब्लिश कर दें कि ये चीज मैंने बनाई है अपने नाम से, तो वहां ना ई एफ एस काम करता है ना बिट लॉकर का काम करता है। उस केस में मुझे RMS की जरूरत पड़ती है, जो मेरे जो जब भी वो फाइल ओपन हो दुनिया के किसी भी कोने में किसी भी कंप्यूटर पे, तो उसकी इंफॉर्मेशन मेरे पास आए कि अनऑथराइज्ड यूजर ने इसको एक्सेस किया है, या जब वो उसको एक्सेस करेगा तो वो फाइल उसके लिए ओपन ही नहीं होगी। ओपन हो भी जाए तो मैंने परमिशन अगर लगाई या कॉपी नहीं होगा तो कॉपी नहीं होगा। मैंने परमिशन लगाई कि भाई इस फाइल से कोई प्रिंट नहीं ले सकता, इसको व्यू नहीं कर सकता, एडिट नहीं कर सकता, तो इवन के मुझे कंट्रोल आपके कंप्यूटर पर भी मिल जाएगा RMS के जरिए अपनी फाइल के लिए, जो फाइल मेरी शेयर थी और किसी ना किसी तरह वो आपके तक पहुंच चुकी है, ठीक है। मेरे ख्याल में आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है यहाँ के RMS, E F S और बिट लॉकर, ये तीनों चीजें कंपनी में किसी जगह कहां कहां यूज की जाती हैं, ठीक है।
अच्छा, आर दो चीजें होती हैं, एक होता है R I D R M S client, ठीक है, और एक होता है A D R M S server. हमारे लेक्चर में हम A D R M S server जो है उस पर गौर करेंगे और उसको पढ़ रहे होंगे। लेकिन क्लाइंट क्या होता है, which request license and enforce assigned right protection at the document level to a file and messages. वही चीज है फाइल एंड लेवल और मैसेजेस के लेवल पे करता है। सर्वर क्या करता है, ये आपको एक एडमिनिस्ट्रेटर कंट्रोल देता है, सेंट्रल जगह देता है, आपकी Active Directory के साथ इंटीग्रेट होता है और वहां से आप इजीली चीजों को मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। सर्वर की डेफिनेशन अगर हम पढ़ें तो the server component of Active Directory Rights Management Server is implemented by a set of web policies और services sorry that run on Microsoft Internet IIS। हम इंस्टॉल करेंगे तो IIS भी इंस्टॉल होगा। 2008 से ये काम शुरू हुआ था और अब इसको साथ साथ आप इसको सिंपल कोई सर्वर में ऐड करके 2012 में 2016 में आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम यही हम क्लाइंट की तरफ आते हैं तो बिगिनिंग विद विंडो विस्टा, अगर मैं विंडो विस्टा की बात करूं, the compliant component of Active Directory Rights Management Servers is installed with operating system, operating system के साथ इंस्टॉल होता था और फिर आप इसको प्रायोर डाउनलोड भी कर सकते हैं किसी ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए अगर आप AD RMS client के साथ कॉन्फ़िगरेशन करना चाहते हैं। ये सेंट्रल कंट्रोल नहीं देती आपको, लेकिन आप, आप चाहें तो इसको भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपनी लैब की तरफ डायरेक्ट और ज्यादा प्रैक्टिकल करते हैं, इसको इंस्टॉल करते हैं AD RMS server को और फिर इसके जरिए हम डिफरेंट पॉलिसीज लगाते हैं। एक टिप मैं आपको दूंगा, इसकी कॉन्फ़िगरेशन करने से पहले एक विंडोज क्लाइंट बना लें और उसके ऊपर डोमेन ज्वाइन करवा के उसके ऊपर एक ऑफिस जो आपका 2013 है या 16 अवेलेबल है तो उसको इंस्टॉल कर लें, ठीक है, ताकि हम लैब में हमें कोई प्रॉब्लम ना हो, हम डिफरेंट तरह की पॉलिसीज को अप्लाई करके देख सकें। तो गाइस बढ़ते हैं अपनी लैब की तरफ और लैब में चल के अब हम इसको कॉन्फ़िगर करते हैं। ओके गाइस, अपनी लैब में आ चुके हैं। मैं इस वक्त अपने डोमेन कंट्रोलर पे हूँ, ठीक है, जैसा कि आपको याद होगा हमारा एक डोमेन कंट्रोलर है और अब इसके ऊपर मैं AD RMS install करने जा रहा हूँ। तो AD RMS install करने के लिए सबसे आप पहले अपने इसका जो रोल है वो इंस्टॉल करेंगे। ऐड रोल्स एंड फीचर्स में जाएं और ऐड रोल्स एंड फीचर में जाके वहां से हम Active Directory Rights Management Service का जो रोल है उसको सिलेक्ट करेंगे। उसके साथ कुछ वेब सर्विसेज हैं इसकी, IIS की हैं, वो इंस्टॉल होंगी, उसको भी हम इंस्टॉल होने देंगे और उसके बाद हम इसको आगे नेक्स्ट कॉन्फ़िगर करेंगे। ओके, तो अभी हम चलते हैं सिंपल नेक्स्ट करेंगे। इसका रोल बेस्ड इंस्टॉलेशन है, बिल्कुल रोल बेस्ड इंस्टॉलेशन है इसकी। और नेक्स्ट, ओके, तो अभी मैं इसको नेक्स्ट कर रहा हूँ। इंस्टॉलेशन पे AD RMS Active Directory Rights Management Services, इस पे क्लिक करेंगे और ढेर सारे ये कह रहा है कि मुझे कुछ फीचर्स चाहिए इसके जो प्री रिक्विजिट, हम कहूँगा ओके इंस्टॉल कर लो इसको भी अपने साथ। और फिर हम सिंपल इसको नेक्स्ट करेंगे, ठीक है, एक मिनट, ओके। और हमने कुछ स्पेसिफिकली कोई सिलेक्ट नहीं करना, जो ये खुद इंस्टॉल करेगा वही करेगा। Active Directory Right Management Services इसको कर देंगे, नेक्स्ट करेंगे और रीस्टार्ट मैं कहता हूँ अगर इसको चाहिए तो इसको रीस्टार्ट कर दें और मैं इंस्टॉल कर देता हूँ।
अब जब तक ये इंस्टॉल होता है, इंस्टॉल होने के बाद वापस आता है तो फिर हम इसकी नेक्स्ट कॉन्फ़िगरेशन करते हैं, अ, राइट्स मैनेजमेंट सर्वर की, और फिर कुछ टेम्पलेट बना के डिफरेंट यूज़र पे अप्लाई करके देखें। ओके, तो जब ये इंस्टॉल हो जाएगा आपका फीचर तो आपको एक प्रॉम्प्ट आएगा परफॉर्म एडिशनल कॉन्फ़िगरेशन, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद हम AD RMS की जो कॉन्फ़िगरेशन है वो करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम इसको नेक्स्ट करेंगे और नेक्स्ट के बाद हम चलेंगे कि हमारा जो क्लस्टर है न्यू है, हम न्यू बना रहे हैं, एग्जिस्टिंग हमारे पास कोई क्लस्टर नहीं है इसका, और एक न्यू सेटअप है। वो कहेगा जी डेटाबेस बताएं, मैं आपको बता चुका हूँ अगर आप सेपरेट एसक्यूएल डेटाबेस रखना चाहें तो यहाँ आप सर्वर का नाम और डेटाबेस इंस्टेंस दे सकते हैं, लेकिन मैं अभी विंडोज़ की इंटरनल डेटाबेस यूज़ करूँगा। नेक्स्ट करूँगा और यहाँ ये मुझसे डोमेन यूज़र अकाउंट या सर्विस अकाउंट पूछ रहा है। मैं इसके लिए एक सेपरेट अकाउंट भी बना सकता हूँ विद एडमिनिस्ट्रेटिव जो राइट्स हैं उसके साथ, लेकिन मैं यहाँ अपना जो, अ, डोमेन एडमिनिस्ट्रेटर है वही दूंगा। ठीक है, जो मेरा डोमेन एडमिनिस्ट्रेटर है, ताकि क्योंकि हर जगह मेरे पास एक ही चीज़ रहे। लेकिन अगर आप रियल एनवायरनमेंट में काम कर रहे हैं तो मैं रिकमेंड करूंगा इसके लिए एक सेपरेट सर्विस अकाउंट क्रिएट कर लें। ठीक है, अ, ओके, वो कह रहा है डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा तो इसका मतलब हम एक और बना लेते हैं। तो हम क्या करते हैं, अपने यूज़र्स में जाएंगे, एडमिनिस्ट्रेटर है मेरे पास जैसे ये, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी के बाद मैं इसका नाम रख देता हूँ जी, AD RMS, और AD RMS के नाम से, AD RMS के नाम से एक अकाउंट बना लेते हैं। इसका पासवर्ड डिफाइन कर देते हैं, क्योंकि ये सर्विस अकाउंट है तो इसका जो पासवर्ड है मैं इसका नेवर एक्सपायर पे रखूंगा। ठीक है, ताकि कल को पासवर्ड एक्सपायर होने की वजह से मेरी सर्विसेज इसकी डाउन ना हो और कोई मसला इसके अंदर ना आए। ठीक है, अब मैं इसको स्पेसिफाई करता हूँ जो मैंने बनाया है AD RMS, sorry, AD RMS, और यहाँ मैं उसका पासवर्ड देता हूँ। ठीक है, एक्सेप्ट कर लिया इसने। अब हम नेक्स्ट करेंगे। इसके अंदर क्रिप्टोग्राफी, इन, इनकी ए, ए, जो इसकी इंक्रिप्शन होगी वो क्रिप्टोग्राफी के जरिए होगी। ये बहुत बड़ा चैप्टर है, एक अलग चीज़ है क्रिप्टोग्राफी, लेकिन आप इसको बाय डिफ़ॉल्ट मोड 2 पे रखें और इसको नेक्स्ट कर दें। और use AD RMS currently managed by key storage, ठीक है, इसी पे जाने दें इसको, और यहाँ पासवर्ड दे दें आप उसका की स्टोरेज का, ये मैं आपको बताऊंगा आगे कहाँ जाके यूज़ होगा ये। ठीक है, और वेबसाइट जो इसकी होगी वो हम डिफ़ॉल्ट वेबसाइट रखेंगे इसकी, क्योंकि हमारे केस में हम डिफ़ॉल्ट ही हैं, हम एक न्यू वेबसाइट नहीं बनाएंगे। नेक्स्ट करेंगे इसके लिए HTTPS या HTTP, HTTPS के लिए सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड होगा, इसलिए मैं HTTP पे जाने देता हूँ और इसका मैं एड्रेस दे देता हूँ RMS dot my lab dot local. ठीक है, इस एड्रेस की हम DNS में फिर एंट्री भी कर देंगे ताकि जो भी रिक्वेस्ट आए वो RMS my lab dot local की वो इस सर्वर पे रिजॉल्व हो जाए।
नेक्स्ट करूंगा, नेम दूंगा मैं, लाइसेंसिंग सर्टिफिकेट्स कहाँ से आए, मैं भी एडीसी का नाम ही दे रहा हूँ इसको। रजिस्टर द एससीपी नाउ, इसको अभी मैं रजिस्टर करूंगा सर्विस कनेक्शन पॉइंट को इसको, और मैं इसको इंस्टॉल कर दूंगा। इंस्टॉल करने के बाद ये मुझसे कहेगा कि आप लॉग ऑफ करें एक दफ़ा और फिर लॉग इन करें ताकि हम AD RMS की कॉन्फ़िगरेशन कर सकें। तो ये इंस्टॉल हो जाएगा, फिर मैं अपने इस सर्वर को लॉग ऑफ करूंगा सेशन को और दोबारा एडमिनिस्ट्रेटर से लॉग इन करके वापस आऊँगा। ओके गाइज, तो जब ये इंस्टॉल हो गया है, मैंने लॉग ऑफ करके लॉग इन कर लिया है। उसके बाद अपने स्टार्ट मेन्यू में जाएं और यहाँ सिंपल राइट लिखें, राइट लिखते हैं तो राइट मैनेजमेंट सर्विसेज इसका आ जाएगा। Active directory right management services को ओपन कर लें, मैंने ऑलरेडी इसको ओपन कर लिया है। तो ओपन करने के बाद जो सबसे पहला काम है वो आप देखें कि इसके अंदर आपको नज़र आएगा कि आपकी क्लस्टर की सेटिंग्स क्या हैं। एक मिनट, अगर मैं इसको ओके, लेकिन मुझे ये भी चाहिए। ओके, तो यहाँ आपको नज़र आ रहा होगा क्लस्टर की सेटिंग क्या है। एडीसी मेरा क्लस्टर है, सर्टिफिकेट्स भी इसी से शुरू इश्यूज वगैरह होंगे, ठीक है। और चेंज सर्विस अकाउंट आप यहाँ से कर सकते हैं। ट्रस्टेड पॉलिसीज़ कौन कौन सी हैं, ठीक है। अभी हमने कोई नहीं बनाई, टेम्पलेट हमने कोई नहीं बनाया, अकाउंट हमने कोई नहीं बनाया, कुछ नहीं किया हमने। एक्सक्लूजन पॉलिसी, सिक्योरिटी पॉलिसीज, ठीक है। अभी हम बनाएंगे टेम्पलेट। टेम्पलेट बनाने के लिए आप राइट क्लिक करें इधर, ठीक है। अच्छा, टेम्पलेट बनाने से पहले हम कुछ Active Directory में ग्रुप बना लेते हैं, यूज़र बना लेते हैं जिसके ऊपर हम टेस्ट करेंगे। तो एक आपको याद होगा हमारे पास एक एचआर का ग्रुप है जिसके अंदर मेंबर हैं टॉम एंड बैटमैन, ठीक है। सबसे पहले हम टॉम का जो पासवर्ड है वो रीसेट कर लेते हैं ताकि हमें ये यहाँ सॉरी याद रहे। ओके, पासवर्ड कॉम्प्लेक्स नहीं है। ओके, इसको मैं कर देता हूँ कॉम्प्लेक्स टॉम का। और दूसरा जो मैं ग्रुप एक होगा एक नॉन एचआर का, ठीक है। नॉन एचआर के अंदर आप देख सकते हैं कि हल्क एंड जेरी है, तो हम टॉम को यूज़ करेंगे और जेरी को यूज़ करेंगे। जेरी का भी मैं पासवर्ड जो है वो चेंज कर देता हूँ। ग्रुप्स को हम यूज़ करेंगे, ठीक है, एक एचआर के ग्रुप को और एक नॉन एचआर के ग्रुप को, ठीक है। उसके बाद आप जिस तरह चाहें पॉलिसी से खेल सकते हैं इसके साथ। ओके, तो अब मैंने दोनों के पासवर्ड रीसेट कर दिए हैं, एचआर और नॉन एचआर मेरे पास एक ग्रुप आ गया। सबसे पहले मैं राइट क्लिक करूंगा इधर, sorry, create distributed write policy template बनाऊंगा इधर। और सबसे पहले पूछता है ये write policy template can support clients with different language, configure this template identify information for each language supported by the client computer. सबसे पहले मैं इसका आइडेंटिफाई करूंगा कि ये क्या है, इंग्लिश लैंग्वेज है कौन सी है। इसका मैं नाम दूंगा एक, और मैं कहता हूँ ब्लॉक कॉपी मतलब ब्लॉक कॉपी कह देते हैं, या आप इसको कहते हैं फॉर नॉन एच आर। इसकी डिस्क्रिप्शन क्या है, इसके अंदर ब्लॉक कॉपी होगा, ठीक है, एडिट होगा, प्रिंटिंग होगा, ठीक है। मैं इसको ऐड करता हूं और यहां से मैं नेक्स्ट करता हूं। नेक्स्ट में आप यहां यूजर देंगे specify which user group have rights to work with this content protected using this template, ठीक है। Same rights are not use to common RMS enable application, ठीक है। यहाँ मैं वो ग्रुप दूंगा, ठीक है। ग्रुप के लिए मैं जाऊंगा एचआर के अंदर, ठीक है, और एचआर को ओके ईमेल एड्रेस इसका मेरे पास नहीं है, ये कहाँ गया जी एचआर का ग्रुप मेरे पास, ओके एचआर, इसका एक ईमेल एड्रेस आपको लाजमी ऐड करना पड़ेगा, ठीक है, सबकी ये प्रॉपर्टीज़ के अंदर। और एक मैं यहाँ से अब अगर मैं सर्च करूँ एचआर को तो it should work now, okay. तो अब मैं राइट्स क्या दे रहा हूँ इसके ऊपर, मैं कह रहा हूँ कि व्यू कर सके, ठीक है, कि एचआर के जो लोग हैं वो व्यू कर सकें, या मैं एक नॉन एचआर को यहाँ ऐड कर देता हूँ, क्योंकि मैं ये नॉन एचआर के लिए पॉलिसी बना रहा हूँ कि एचआर के लोग जब ऑन करें और नॉन एचआर के यूज़र को साइन कर दें। तो नॉन एचआर के लिए सबसे पहले वही काम आपने करना है, non H R at my lab dot local, ठीक है, नॉन एच आर आपने ऐड कर दिया। आपने कहा जी ये पॉलिसी किस पे अप्लाई होगी, ठीक है, आपने कहा ये पॉलिसी अप्लाई होगी नॉन एचआर के यूजर्स पर, ओके। नॉन एचआर के यूजर क्या कर सकते हैं, वो सिर्फ इसको व्यू कर सकते हैं, एडिट नहीं कर सकते, सेव नहीं कर सकते, सेव एज नहीं कर सकते, प्रिंट भी नहीं कर सकते, फॉरवर्ड, रिप्लाई, एक्सट्रैक्ट कुछ भी वो इसके ऊपर नहीं कर सकते, ठीक है। Grant owner full right condition no expiration, ठीक है, यहाँ आप यूआरएल उसका जो है वो आप असाइन कर सकते हैं। राइट्स रिक्वेस्टेड यूआरएल जो हमारा है, जो याद होगा आपको हमने बनाया था, उसको करने से पहले दो चीजें हमें करनी है इसके अंदर। सबसे पहले आप अपना आईआईएस ओपन करें, ठीक है, जो आपका वेब सर्वर है, ठीक है, वेब सर्वर में हम जाएंगे और एडीसी के अंदर डिफ़ॉल्ट जो हमारी आ, साइट है उसके अंदर जाएंगे। डिफ़ॉल्ट साइट के अंदर आप देखें आपके पास ही आ रहा है, ठीक है, इसके अंदर आप जाके, ठीक है, सबसे पहले आपने क्या करनी है, ऑथेंटिकेशन में जाना है और अनोनिमस ऑथेंटिकेशन आपने इसकी इनेबल कर देनी है, ठीक है, कि कोई भी जो अनोनिमस ऑथेंटिकेशन यूजर आता है उसकी अनोनिमस ऑथेंटिकेशन हो। फिर वही चीज़ आपने लाइसेंसिंग में जाके अनोनिमस ऑथेंटिकेशन दोनों की ऑन कर देनी है। जब आप अनोनिमस ऑथेंटिकेशन ऑन उसकी कर दें, ऑन इनेबल कर दें, तो आपने एक, आपको याद होगा हमने इसके लिए बनाया था A D R M S dot my lab dot local, ठीक है। अब इसको रिजॉल्व करवाना है हमने, तो रिजॉल्व करवाने के लिए क्या करेंगे, हम डी एन एस में एंट्री डालेंगे, ठीक है, और सबसे पहले मैं इसका आईपी देख लूं जिस पे मैं हूं, Ten dot ten dot five है, ठीक है। मैं इसके अंदर जाता हूँ फॉरवर्ड लुकअप जोन में, माई लैब डॉट कॉम में और माई लैब डॉट लोकल में। माई लैब डॉट लोकल में मैं एक न्यू ए रिकॉर्ड बनाता हूँ और मैं इसका नाम देता हूँ AD RMS। मतलब मेरे ख्याल में हमने यही रखा था, AD RMS, नहीं हमने रखा था RMS। चलें AD RMS रख लेते हैं, इसको देख भी लेते हैं हमने क्या रखा था नाम। और ten dot ten dot ten dot five pointer update इसका रिकॉर्ड इसका कर दें और इसको ओके कर दें, ठीक है। अच्छा, नाम देखने के लिए हमने क्या रखा था, हम क्या करेंगे अपने इसी कंसोल के अंदर दोबारा जाएंगे, एडीसी पे, आप एडीसी जो मेन पे क्लिक करेंगे तो ये आपको बता रहा है कि एच टी टी पी एड्रेस है R M S dot my lab dot local, ठीक है, not A D R M S. तो हमें थोड़ी सी जो एंट्री है वो चेंज करनी पड़ेगी। हम क्या करेंगे, हमने यहाँ जो एंट्री की थी उसको देखते हैं, वो हमने कहाँ की थी, ये वाली, ठीक है। AD RMS था, हम इसको RMS कर देते हैं खाली, सॉरी इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और मैं न्यू एक एंट्री ऐड कर देता हूँ RMS के नाम से। गलती हो गई थी हमसे, ठीक है, RMS के नाम से और सेम आईपी, ठीक, एंट्री हो गई इसकी। इसका मतलब R M S dot my lab dot local से कोई आएगा तो वो इसको रिजॉल्व कर पाएगा और इसको वो रीड कर पाएगा। अब चलते हैं वापस अपनी कॉन्फ़िगरेशन के अंदर। कॉन्फ़िगरेशन में जाके हमने पॉलिसी बनानी है। टेम्पलेट के लिए वही काम अब दोबारा करेंगे क्योंकि मैंने उसको कैंसिल कर दिया था। तो मैं अभी इसका नाम रख रहा हूँ नॉन एच आर, ठीक है, कॉपी प्रिंटिंग ब्लॉक, और मैं इसको नेक्स्ट कर रहा हूँ इधर, और यहाँ मैं वो नॉन एच आर के यूज़र्स दे रहा हूँ कि उनके ऊपर ये अप्लाई होगी, ठीक है, और नॉन एच आर के यूज़र सिर्फ व्यू कर सकें, ये आप कर सकते हैं। इसको नेक्स्ट करेंगे, नो नेवर एक्सपायर के ये पॉलिसी कभी एक्सपायर नहीं होगी। अगर आप एक्सपायर करना चाहते हैं कि पाँच दिन के लिए या चार दिन के लिए, तो आप यहाँ भी इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट करूंगा मैं enable user to view protected content user browser add on, ठीक है, ब्राउजर में भी वो ऑन कर सकते हैं। Require a new use licence every time, जब भी वो ओपन करे तो न्यू लाइसेंस इसका वो uh, मांगे, बजाय इसके कि वो उसको कैशे करके रख ले। नेक्स्ट करेंगे, यहाँ आप इसको फिनिश कर देंगे। अब ये पॉलिसी आपकी क्रिएट हो चुकी है, ठीक है। पॉलिसी क्रिएट करने के बाद आपने अगला जो काम करना है, जो इस टास्क मैसेंजर आपने खोलना है अपने जो सर्वर है उसका टास्क स्केड्यूलर, और टास्क स्केड्यूलर में सिर्फ आपने ये मेक श्योर करना है कि AD RMS की जो टास्क है वो ऑटोमेटिक पे है और वो इस टाइम चल रहा है, ठीक है। तो अभी मैं इसकी लाइब्रेरी को एक्सपेंड करता हूँ, ठीक है, और इसके अंदर हम जाएंगे विंडोज़ के अंदर इसकी, <clears throat> माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ और Active Directory right management services client, ठीक है। ये वो क्लाइंट है जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि ये क्लाइंट बैक एंड पे हर क्लाइंट पे ये रन करना चाहिए, ठीक है। ये कह रहा है जी AD RMS जो सर्विस है टेम्पलेट मैनेजमेंट ऑटोमेटेड डिसेबल है, मेक श्योर करें ये इनेबल है और ये रन कर रही है, ठीक है। और जो मैनुअल है आप उसको भी रन कर सकते हैं। ओके ओके, तो हम इसको भी रन कर देते हैं फिलहाल, मैनुअल को भी और अपने उसको भी, ठीक है। दोनों रनिंग में हम आपकी जो पॉलिसीज़ हैं वो आ गई हैं। यहाँ ये उसका connecting to RMS user name password पूछ रहा है, मैं RMS जो हमने बनाया था वही देता हूँ और पासवर्ड इसका मेरे ख्याल में मैंने यही सिलेक्ट किया था। तो ये दोनों रनिंग में आ चुकी हैं, ठीक है। जब आपने ये काम कर लिया है, अब आपको कोई चीज़ सर्वर साइड पे कॉन्फ़िगर की ज़रूरत नहीं है। अब हम चलते हैं क्लाइंट साइड पे। क्लाइंट साइड पे मेरे पास विंडोज़ 10 का एक क्लाइंट है वो मौजूद है और उसके ऊपर मैंने इंस्टॉलेशन लगाई थी थोड़ी देर पहले आ, उसकी ऑफिस की, ताकि ऑफिस हम कर सकें। तो ये भी फाइनलाइज कर रहा है। तो जैसे ही ये कंप्लीट होता है तो हम इसको कंटिन्यू करते हैं। हम एक वर्ड का डॉक्यूमेंट बनाएंगे और उसके अंदर उस जो हमने टेम्पलेट बनाया था उसको भी यूज़ करेंगे और टेम्पलेट के बगैर भी हम डिफरेंट यूज़र्स को राइट्स दे के या राइट्स उनके ब्लॉक करके देखेंगे कि आया जब वो यूज़र इस फाइल को ओपन करता है तो उसको उसका क्या रिस्पॉन्स मिलता है, ठीक है। ओके गाइस, ये मशीन मैंने अपनी रीस्टार्ट कर ली है और थोड़ी सी तबीयत इसकी फ्रेश की है, मैंने मसले इसके अंदर आ रहे थे। तो मैं बता, बताता चलूँ कि हमने अभी तक क्या किया है। हमने अभी तक सबसे पहले एक RMS का जो रोल है वो इंस्टॉल किया है Server 2012 पे। उसके बाद हमने RMS को Server 2012 पे कॉन्फ़िगर किया है। कॉन्फ़िगर करने के बाद हमने एक जो टेम्पलेट है वो बनाई है। टेम्पलेट बनाने के बाद हमने एक दो Active Directory में ग्रुप बनाए हैं नॉन एच आर और एच आर के ज़रिए, ठीक है। और उसके बाद हमने क्या किया है, हमने इसके <clears throat> लोकल इंटरनेट में हमने इसको आ, क्या कहते हैं वो इस वेबसाइट को R M S dot my lab dot local को आ, उसके लोकल इंटरनेट में ऐड करना है, ठीक है। तो वो हम देखते हैं कि इस सब के बाद जब हम क्लाइंट पे आएंगे तो हम उस चीज़ को किस तरह करेंगे और क्लाइंट कॉन्फ़िगरेशन क्या करनी है। क्लाइंट कॉन्फ़िगरेशन में आपने सबसे पहला जो काम करना है, सबसे पहला काम आपने ये करना है, कोई भी विंडोज़ लें, विंडो 10 लें, उसके ऊपर उसको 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 इंस्टॉलेशन करें या आप उसको नया इंस्टॉल करें। और उसके बाद आपने क्या करना है, सबसे पहला आपने काम करना है कि आपने I net dot C P L में चले जाना है, ठीक है। I net dot C P L में जाएंगे तो आपके पास I N E T C P L dot C P L, यार ये क्या हो रहा है मेरे विंडो के साथ। ओके गाइस, ये मशीन जो मेरी है वो रीस्टार्ट होकर वापस आ गई है और रीस्टार्ट होने के बाद मैंने इसको थोड़ी सी इसकी जो तबीयत है वो साफ़ की है क्योंकि इसमें मसले आ रहे थे मुझे। तो अभी तक पहले हम इसको शॉर्टलिस्ट कर लेते हैं कि हमने अभी तक क्या क्या किया है। तो सबसे पहला काम जो हमने किया है वो RMS का हमने रोल इंस्टॉल किया है, फिर उसको कॉन्फ़िगर किया है, ठीक है, RMS को।
सो, उसके बाद उसको कॉन्फ़िगर किया है। कॉन्फ़िगर करने के बाद हमने टेम्पलेट्स बनाए हैं, डिफरेंट टेम्पलेट्स बनाए हैं। उसके बाद हमने क्या किया, टेम्पलेट्स बनाने के बाद हमने एडी में ग्रुप्स बनाए हैं कि उन ग्रुप्स के साथ हम खेल सकें, ठीक है, उन, उन जो ग्रुप्स हैं उनको ऐड कर सकें उस टेम्पलेट में और डिफरेंट तरह की परमिशंस हम असाइन कर सकें, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया है, अब जो हम नेक्स्ट करने वाले हैं, अब इन चीज़ों के बाद हमने जो नेक्स्ट करना है वो ये है कि सबसे पहले आपके जितने भी आप के यूज़र्स होंगे <coughs> सॉरी, जितने भी यूज़र्स होंगे जिन्होंने AD RMS को यूज़ करना है, ठीक है, जिस तरह एच आर के हैं, नॉन एच आर के हैं, टॉम के हैं, तो आपको ये मेक श्योर करना है कि उनका Active Directory में ईमेल एड्रेस ऐड किया हो, ठीक है। कहाँ से ऐड होता है ये मैं आपको बता देता हूँ और कैसे ऐड होता है वो भी बता देता हूँ, लेकिन ईमेल एड्रेस उनका उनके ऑब्जेक्ट्स में, उनके जो यूज़र है उसकी प्रॉपर्टी में आपने ऐड करना है। और दूसरा आपने यह करना है कि आपने इस सिस्टम, जो भी आपका क्लाइंट सिस्टम हो उसके आपने लोकल इंटरनेट में, यानी इंटरनेट एक्सप्लोरर में से इंटरनेट सेटिंग में जाके जो आपकी वेबसाइट है, जो हमारे केस में RMS है, R M S dot my lab dot local, ठीक है, उसको ऐड करना है इसके लोकल इंटरनेट में। अब ये दो चीज़ें कैसे होती हैं और उसके बाद ऑफिस से हम स्टार्ट करेंगे, फिर इसकी चेक करना है कैसे कॉन्फ़िगरेशन की है हमने, वो ठीक है कि नहीं। तो सबसे पहले हम ये दो काम करते हैं। सबसे पहले मैं चलता हूँ एडी पे। तो एडी पे अगर मैं आपको दिखा सकूँ, अगर एडी पे हम इसके चलते हैं active directory domain and users में, ठीक है, डोमेन एंड यूज़र्स में जाके हम इसके जो डिफरेंट यूज़र्स हैं, टॉम है, जेरी है, कि हमारे केस में भी हमने दो या तीन यूज़र रखे हैं, एक टॉम होगा, एक जेरी होगा, एक एडमिनिस्ट्रेटर होगा। तो आपने मेक श्योर करना है कि इन तीनों की प्रॉपर्टी के अंदर ईमेल एड्रेस इनका ऐड हो, ठीक है। तो ये ओपन हो गया है मेरे पास। तो यहाँ अगर हम जाएं इसके एचआर के अंदर तो देखिए मेरे पास एक टॉम यूज़र है, ठीक है। तो देखिए टॉम के अंदर ईमेल एड्रेस में मैंने इसको ऐड कर दिया था tom at my lab dot local, ठीक है। मेक श्योर करें कि tom at my lab dot local है जो इसका ईमेल एड्रेस है आप यूज़र्स का वही रखना है, जो इसका एलियाज है, जो इसका जो लॉग इन यूज़र है वही रखें, ताकि मेक श्योर ताकि इसमें कोई कॉम्प्लिकेशन ना आए और कोई मसला ना आए। इसी तरह जेरी है, जेरी के अंदर भी मैंने ये रख दिया हुआ है Jerry at my lab dot local. और अगर मैं आपको यूज़र्स एडमिनिस्ट्रेटर का दिखा सकूं तो उसमें भी मैंने administrator at my lab dot local इसका ऐड कर दिया। अब जब ये ऐड हो जाए तो आप सबसे पहले अपने जो भी क्लाइंट होगा आपका, आप उसके ऊपर आएँ, जो आपका आपके एनवायरनमेंट के अंदर क्लाइंट है, आपकी डोमेन के अंदर क्लाइंट है। तो एक कमांड है I net C P L dot C P L, आप ये, ये कमांड से ओपन कर सकते हैं इसको, ठीक है। एक ये तरीका है। दूसरा तरीका क्या है कि आप अपने कंट्रोल पैनल में जाएं, कंट्रोल पैनल में जाके यहाँ आप सर्च करें इंटरनेट ऑप्शंस। इंटरनेट ऑप्शंस में आप जाएंगे तो वही विंडो आपके पास हो, ओपन हो जाएगी। इसके अंदर हम जाएंगे सिक्योरिटी के अंदर, सिक्योरिटी में लोकल इंटरनेट, ठीक है, लोकल इंटरनेट पे क्लिक करके आप साइट्स में जाएं और एडवांस में चले जाएं। एडवांस में जाएंगे तो देखें जैसा कि मैं पहले से ऐड कर चुका हूं, वो आपको ऐड करनी पड़ेगी इस तरह एच टी टी पी, ठीक है, R M S dot my lab dot local. इस तरह आप ऐड करेंगे तो ये इसके अंदर ऐड हो जाएगी, क्योंकि ऑलरेडी ऐड है तो वो नहीं कर रहा। तो R M S dot my lab dot local आपको याद होगा कि हमने यू आर एल रखा था इसका, वो है। तो एच टी टी पी के साथ भी एच टी टी पी के बगैर भी आप इसको ऐड कर दें, ऐड कर दें इसको इसके अंदर। और उसके बाद जब ये ऐड हो जाए हो जाए तो हम क्या करेंगे, मेरे पास जो इसका ऑफिस इंस्टॉल्ड है उसको मैं ओपन करता हूँ, winword dot E X E, ये कमांड है इसकी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को ओपन करने की। और जैसा कि आपको याद होगा कि हमने एक टेम्पलेट बनाई थी, हम उस टेम्पलेट को यूज़ करेंगे। और सबसे पहले आप देखेंगे आपकी राइट हैंड साइड पे आ रहा है कि administrator at my lab dot local ये अकाउंट आपका लॉग इन है। तो इसका मतलब हम एडमिनिस्ट्रेटर से काम कर रहे हैं, तो हम जो नॉन एच आर की टेम्पलेट है उसके अंदर एडमिनिस्ट्रेटर तो नहीं है ना, नॉन एच आर में सिर्फ जेरी को एक्सेस है, जेरी के अलावा और आ, मतलब सॉरी टॉम को, टॉम को एक्सेस है क्योंकि टॉम एच आर का बंदा है, टॉम के अलावा बाकी किसी को एक्सेस नहीं है उस डॉक्यूमेंट पे कुछ भी करने की, ठीक है। This is my first H R doc, ठीक है। और मैं इसकी फाइल पे क्लिक करता हूँ। फाइल पे क्लिक करने के बाद protect documents, restrict access, connect to RMS, ठीक है। अगर आपने दो चीज़ें की हुई हैं तो ये कोई इशू नहीं होना चाहिए, इसको हो जाना चाहिए कनेक्ट। रिस्ट्रिक्ट एक्सेस सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे, हम यहाँ से कॉन्फ़िगर कुछ नहीं करेंगे, लेकिन अगर आप मैनुअल करना चाहें, अगर आपके पास कोई टेम्पलेट वहाँ मौजूद नहीं है तो आप मैनुअल भी कोई यूज़र इसको कर सकता है, ठीक है। यहाँ वो यूज़र लिखे जिस तरह Hamza at my lab dot local, ठीक है, इस तरह वो लिख सकता है, ठीक है, इस तरह वो लिख सकता है, कुछ भी लिख सकता है। मोर ऑप्शंस में जाएंगे तो मोर ऑप्शंस में आपको सिक्योरिटी वाइज और चीज़ें नजर आएंगी कि प्रिंट कंटेंट कर सकेगा नहीं, allow user with read access कर सकेगा नहीं, द डॉक्यूमेंट एक्सपायर इतनी देर को एक्सपायर हो जाएगा, additional info set as default, यहाँ से आप यूज़र ऐड कर सकते हैं जैसे, और यहाँ से आप किसी की जो परमिशन है वो भी चेंज कर सकते हैं कि जो एडमिनिस्ट्रेटर है उसके लिए सिर्फ रीड हो जाए और बाकियों के लिए चेंज कंट्रोल हो जाए, ठीक है। अभी मैं इसको बंद कर रहा हूँ और हम जो बनाया था हमने उसको क्लिक करते हैं, नॉन एचआर को सिलेक्ट करते हैं यहाँ से, तो नॉन एचआर की हमने जो पॉलिसी वो इस पर अप्लाई कर दी है। इसी तरह अगर आप किसी और यूज़र से लॉगिन करेंगे या आप इसको ईमेल कर देते हैं किसी को और वो नॉन एचआर का यूज़र है, तो क्योंकि ये तो एडमिनिस्ट्रेटर है, इसके बाद परमिशन आएंगी। एडमिनिस्ट्रेटर के अलावा बाकी आप इस तरह लॉक हो जाएगा या डॉक्यूमेंट, और आपके पास व्यू के जो जो राइट्स मैंने दिए होंगे वो उसको नजर आएंगे और उसके अलावा वो उसको कुछ नहीं कर सकेगा। तो आई वुड रिकमेंड कि आप इसकी परमिशंस के साथ खुद खेलें, डिफरेंट परमिशंस लगाएं, डिफरेंट जो विंडोज़ के क्लाइंट है वो खड़े करें, दो से तीन विंडो खड़ी करें, विंडो टेन, ठीक है, और उस पर जो डिफरेंट यूजर्स हैं आप अपने वो लॉगिन करें, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स बनाएं, डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स के ऊपर डिफरेंट परमिशंस लगाएं और उस तरह इसके साथ खेलें, इसको कॉन्फ़िगर करें, क्योंकि ये चीज़ जितनी आप कॉन्फ़िगर करेंगे, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे, उतनी आपकी अच्छी होती जाएगी। ओके गाइज, ये तो था आपका आज का लेक्चर, बहुत लंबा हो गया ये RMS का लेक्चर, ठीक है। और मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि ये जब चीज़ें आपकी जब हो जाएं, क्लाइंट कनेक्ट हो जाए, तो उसके बाद ये जो परमिशंस का पार्ट, क्योंकि परमिशंस मैंने आपको सिक्योरिटी परमिशन भी जब बताई थी तब भी मैंने आपको ये कहा था कि परमिशंस का पार्ट, परमिशंस कैसे लगती हैं, किस तरह लगती हैं, इम्पैक्ट क्या होता है, वो जो है वो टास्क मैंने आपको बताया। अब परमिशंस कौन सी लगानी है, कैसे लगानी है, किस तरह आपने अपनी कंपनी के हिसाब से उसको डिवाइड करना है, ये अब आपकी जिम्मेदारी है। आप डिफरेंट परमिशंस लगाएं, कोई मसला आता है आप नीचे कमेंट्स में हमसे पूछ सकते हैं, इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे आपको रिप्लाई करें। परमिशंस लगाएं, डिफरेंट विंडोज खड़ी करें, डॉक्यूमेंट को ईमेल करें, डॉक्यूमेंट को किसी और सिस्टम पे खोलें जो एडी से कनेक्ट ना हो डॉक्यूमेंट, इस तरह डिफरेंट तरह के सिनेरियोज अपने जहन में बनाएं, ठीक है, और उस तरह से इसके साथ खेलें, क्योंकि RMS बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों में यूज़ होता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि आम कंपनी, आम कंपनी में ये RMS कभी यूज़ नहीं होता, क्योंकि बहुत महंगा सोल्यूशन है ये माइक्रोसॉफ्ट का। लेकिन जहाँ यूज़ होता है फिर वहाँ इसको मेक श्योर भी किया जाता है कि कोई भी डॉक्यूमेंट RMS की सिक्योरिटी के बगैर आपकी कंपनी से आउट ना हो, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर तक मुझे दीजिए इजाज़त, आप अपना, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।